Hello everyone, welcome to smart study by Jyoti. आज का टॉपिक है रेस्टोरेशन एज। कल कल भी हमने रेस्टोरेशन एज किया था, उसमें John Dryden ही किया था, कुछ एक वर्क्स किए थे, जो आज मेन वर्क्स हैं वो करेंगे। ठीक है, आज का लेक्चर हमारा John Dryden part two, very very important work by John Dryden. ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट वर्क है John Dryden का, Absalom_and_Achitophel. Absalom_and_Achitophel, it was published in 1681. Publication is important. ये क्या स्टोरी होती है? ये एक बिब्लिकल टेल पे बेस्ड है, मतलब जो एक बाइबल से एक स्टोरी है उसके ऊपर बेस है। इसमें क्या होता है, एक एब्सलम एक बिब्लिकल करेक्टर है और अकीटोफेल भी। ठीक है, इसमें अकीटोफेल एब्सलम को बोलता है कि किंग डेविड है, जो जो किंग डेविड है उनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर दो, मतलब rebel, to start a rebel against King David. ठीक है, कौन आ, कौन उकसाता है एब्सलम को? अकीटोफेल। ठीक है, अब इस ये इस इसके खिलाफ तुम प्रोटेस्ट करो। ठीक है, तो ये ऐसे एक बिब्लिकल टेल है, लेकिन ये क्या है, एक एलिग्री है। एलिग्री कैसे, मतलब नाम किसी और के हैं, स्टोरी किसी और की बताई जा रही है। ठीक है, तो ये किस पे बेस्ड है ये स्टोरी रियली? एलिग्रिकल पोइम में मैं पहले भी बता चुकी हूँ क्या होता है भाई, नाम किसी और का होता है, स्टोरी किसी और की दिखाते हैं। ठीक है, खा कुछ और जाता है। तो इसमें क्या है, इसमें जो एब्सलम है बस इतना ही है, मतलब ये जो अकीटोफेल एब्सलम को किंग डेविड के खिलाफ भड़काता है। ठीक है, अब ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये। ठीक है, जो किंग डेविड है वो हमारे चार्ल्स सेकंड है। ठीक है, जो एब्सलम है वो है Duke of Monmouth, Duke of M O N M O U T H, Duke of Monmouth कौन है? एब्सलम। और अकीटोफेल कौन है? ये है Earl of Shaftesbury, Earl of E A R L, Earl of Shaftesbury, S H A F T S B U R Y, Earl of Shaftesbury. ठीक है, ये करेक्टर हैं तीनों, किंग डेविड चार्ल्स सेकंड को रिप्रेजेंट करे। जो जिसने मेरा ये पॉलिटिकल हिस्ट्री वाला जो पॉलिटिकल बैकग्राउंड का जो लेक्चर देखा है रेस्टोरेशन एज का, वो इसको अच्छे से समझ पाएंगे इस वर्क को। इस वर्क में क्या होता है, जो ड्यूक ऑफ मोमथ है, मतलब रियल की स्टोरी बता रही हूँ मैं, वो तो थी बिब्लिकल स्टोरी जो मैंने थोड़ी सी बता दी है। रियल स्टोरी में क्या होता है, ड्यूक ऑफ मोमथ जो किंग चार्ल्स का इलीगल, मतलब इलिजिमेट, इलीगल नहीं, इलिजिमेटेड सन होता है, मतलब रॉयल ब्लड नहीं होता। ठीक है, किंग, किंग चार्ल्स के बच्चे तो बहुत होते हैं लेकिन उसमें रॉयल ब्लड नहीं होता। इसी वजह से किंग चार्ल्स किसको बोलते हैं, भाई मेरी, मेरे बाद कौन राजा बनेगा, मैंने बताया था ना, किंग जेम्स सेकंड को बोलते हैं, जो एक कैथोलिक होता है, ठीक है, ये, ये रीजन था। तो क्या करता है जो अर्ल ऑफ सेफ्सबरी, जो एकिटोफेल है इसमें, earl of Shaftesbury Duke of Monmouth को बोलता है भैया आप उसके बेटे हो किंग चार्ल्स के, उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करो, उसको उकसाता है, उसको भड़काता है ड्यूक ऑफ मोमथ को। ड्यूक ऑफ मोमथ जो कि किंग चार्ल्स बहुत ज़्यादा पसंद करते थे, सुंदर भी था, अच्छा भी था और उसमें अच्छे गुण भी थे और उसको जो हम जो सिटीजन्स थे वो पसंद भी करते थे। लेकिन जो हमारे ड्यूक ऑफ मोमथ उसको पता था रियल में भाई मैं रॉयल ब्लड नहीं हूँ और मुझे राजा नहीं बनाया जा सकता, और उसको अच्छे से सब पता था और मेरे मतलब पिताजी गलत नहीं है, ठीक है, और वो मना करता है ड्यूक ऑफ मोमथ, भाई मैं अपने पिता के खिलाफ वो प्रोटेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है, लेकिन फिर भी ये जो अर्ल ऑफ सेफ्सबरी है इसको मना लेते हैं, ठीक है। तो ये स्टोरी चलती है। और ये जो हमने किए थे ना पॉलिटिकल बैकग्राउंड में एक्सक्लूजन क्राइसिस या एक्सक्लूजन बिल या पोपिस प्लॉट, पोपिस प्लॉट में क्या होता है, एक रियल करेक्टर होते हैं टाइटस ओट्स, ये रियल बात बता रही हूँ जो अभी चला हुआ है। टाइटस ओट्स एक फिक्टिशियस कंस्पिरेसी करते हैं जिसमें ये किंग चार्ल्स को बताते हैं भाई आपके खिलाफ ना विद्रोह हो सकता है, तो आप इन इन जो मेंबर्स हैं इनको अरेस्ट कर लो, कुछ ऐसे चलता है, ठीक है। और उसके बाद एक्सक्लूजन बिल आता है, ये पार्लियामेंट को ख़त्म कर देता है, मतलब उन मेंबर्स को हटा देता है, मतलब ऐसा कुछ करने से पहले एक्सक्लूजन बिल को ही जो किंग चार्ल्स है इसको एबोलिश कर देता है, ठीक है। तो ये स्टोरी थी। और इन सब के पीछे कौन था, इस कहानी के पीछे जो ये कॉन्स्पिरेसी चलती है, अर्ल ऑफ सेफ्सबरी। अब इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ से, ये स्टोरी थी। अब इंपॉर्टेंट है कौन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। एब्सलम बता दिया मैंने, एकिटोफेल बता दिया, किंग डेविड बता दिए। रियल में तो हमारा वर्क आएगा ना, रियल में करेक्टर यही दिखेंगे, हम इसको पढ़ेंगे, मस्ट रीड है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको अच्छे से करना है, ठीक है। तो ये दिखेंगे, लेकिन ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है। और क्या याद रखना है, एक बिब्लिकल एलिग्री है, biblical allegory written in heroic couplet. मैंने हीरोइक कपलेट पे एक वीडियो डाली हुई है, उसको जाके देख लेना, हीरोइक कपलेट क्या होता है, पेपर में पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, इसलिए मैंने अलग से वीडियो डाली है। तो अब बताते हैं, मतलब उनके बाद तीन, तीन के बारे में मैं बता चुकी हूँ कौन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। अब बात करते हैं जो एक ड्यूक ऑफ बकिंघम, एक ओल्ड एनिमी होते हैं John Dryden को, John Dryden के बकिंघम, उन, उनको किसके थ्रू दिखाता है, जिमरी, एक जिमरी करेक्टर आते हैं, ठीक है, जिमरी के थ्रू रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फिर आते हैं इनके ओग एंड डोग, ठीक है, ये वर्क में करेक्टर है, ओग, डोग और जिमरी। जिमरी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, बकिंघम को। ओग किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक मिनट, ओग रिप्रेजेंट कर रहा है थॉमस शेडवाल को और डोग एल्केनथ सीटल, ठीक है, और इन दोनों को क्रिटिसाइज कर रहे हैं हमारे John Dryden, ठीक है।
और एक और करेक्टर आ गए हमारे टाइटस ओट्स, टाइटस, टाइटस ओट्स, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? Shiemei, S H I E M, S H I E M E I, Shiemei, ठीक है। इंपॉर्टेंट यही, ये से यहाँ से यही है कौन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है और क्या स्टोरी है। और एक इसकी ओपनिंग लाइन इंपॉर्टेंट है। ओपनिंग सीन क्या होता है जो इसमें बताया जाता है, इन पहले ओपनिंग लाइन को, in pious time priestcraft did begin before polygamy was made a sin. इसका मतलब है ये स्टोरी उस टाइम से स्टार्ट होती है जब पॉलीगैमी एक सिन नहीं था, मतलब कोई पर्सन एक से ज़्यादा वाइफ रख सकता था, उसमें कोई ये एक अपराध नहीं था, ठीक है। तो इस टाइप से, और किंग डेविड के का, काफ़ी अफेयर्स होते हैं, उसका बच्चे भी होते हैं, ठीक है। इस टाइप से स्टोरी चलती है। तो इसकी ओपनिंग लाइन इंपॉर्टेंट है, गूगल करके देख लेना अगर समझ नहीं आया तो, या फिर आप रिपीट कर लेना, ठीक है। तो ओपनिंग लाइन इंपॉर्टेंट है। कुछ कोटेशंस है, ये आप जब करोगे गूगल से अच्छे से कर लेना सब कुछ, या फिर कमेंट में बता देना, मैं इसकी पूरी स्टोरी अलग से वीडियो डाल दूंगी, पर ये मस्ट रीड है, ठीक है। ये थी इसकी स्टोरी। एक और इम्पोर्टेंट बात है, हिज फ्रेंड नानहम टेट, जो नानहम टेट होते हैं, ये हमने किए थे ना, अ, नहीं शायद सोम थोम, हाँ अभी बताती हूँ। जो John Dryden है हमारे फर्स्ट पोइट लॉरेट, लॉरिएट होते हैं। कौन होते हैं John Dryden? हमारे फर्स्ट पोइट लॉरिएट, मतलब पोइट लॉरिएट कौन होते हैं? जो राजकवि होते हैं। उनके बाद आते हैं थॉमस शेडवेल, जिनको बार बार क्रिटिसाइज कर रहे हैं John Dryden के बाद। फिर थॉमस शेडवेल के बाद कौन आते हैं? नोहम टेट, ठीक है। ये तो बात हुई पोइट लॉरिएट की, तीन तो याद हो गए, आगे आपको पूरी लिस्ट याद करनी है इनकी। इनका क्या रोल है नॉन टेट का? इनका रोल है जो हमारा Absalom_and_Achitophel जो ड्रामा है, इसका सेकंड पार्ट नोनम टैट ने लिखा है इन 1682 में, ठीक है। सेकंड पार्ट किसने लिखा? नोनम टैट ने, ये इंपॉर्टेंट है। और ये पहले तीन पोइट लॉरिएट कौन कौन है? John Dryden, Thomas Shadwell, Nonum Tate. चलिए नेक्स्ट वर्क देखते हैं। अब बात करते हैं The_Medal. The_Medal a satire against sedition, ये भी एक सेटायर है। John Dryden सेटायर बहुत लिखते थे। ये सेटायर कैसे हैं? एक अर्ल ऑफ सेप्सबरी, ये अभी मैंने बात बताई ना जिसकी, जो Absalom_and_Achitophel में जिसको ड्राइडन ने पहले ही क्रिटिसाइज किया काफ़ी कुछ, तो ये अर्ल ऑफ सेप्सबरी, इन पे एक ट्रेजन का, अ, केस होता है। और क्या होता है, जब चार्ल्स, अ, जेम्स सेकंड के बाद जो विलियम ऑफ ऑरेंज आते हैं, पहली बात अगर हमने पॉलिटिकल बैकग्राउंड अच्छे से समझा है ना, अगर नहीं समझा तो हम जॉन, John Dryden के वर्क्स के थ्रू और अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। तो बात यही थी ना, चार्ल्स सेकंड है, आते हैं, चार्ल्स सेकंड चाहते हैं कि मेरा भाई जो जेम्स सेकंड गद्दी पर बैठे मेरे बाद, लेकिन जनता उसको, अ, मतलब रिजेक्ट कर देती है और विलियम ऑफ ऑरेंज को बुलाती है, भाई आप आओ, ठीक है, आप रज, यहाँ पे हम हमारे किंग बनो।
तो क्या होता है, अर्ल ऑफ शेफ्सबरी जिसको John Dryden पसंद नहीं करते, उन पे ट्रेजन का केस होता है, राजद्रोह लगा लो या फिर नहीं, राजद्रोह नहीं बोल सकते इसको, धोखाधड़ी, पैसे वैसे निकाल लेना, ठीक है। तो इस टाइप से कुछ करप्शन, करप्शन का केस होता है इस पे, अर्ल ऑफ शेफ्सबरी पे। जब जेम्स सेकंड होता है तब ठीक होता है, क्योंकि John Dryden as a Catholic उस मतलब उसके अकॉर्डिंग कैथोलिक धर्म में चेंज हो चुके थे और वो उसको सपोर्ट कर रहे थे, जो जेम्स सेकंड है ड्राइडन को सपोर्ट करते हैं। लेकिन जैसे ही विलियम ऑफ ऑरेंज आते हैं, विलियम ऑफ ऑरेंज आते हैं, मतलब विलियम किस नाम से वो राजगद्दी पे बैठते हैं, किस नाम से किंग बनते हैं इंग्लैंड के, वो कमेंट करो, ठीक है। जो विलियम आते हैं तो उसके आते ही क्या होता है, वो ये अर्ल ऑफ शेफ्सबरी को फ्री कर देते हैं, आप पे कोई ट्रेजर नहीं है, उनको क्लियर चिट दे देते हैं, भाई आप वो हो। और फिर क्या करते हैं, ये एक मेडल इशू करते हैं जिस पे लिखा हुआ है लेमोर, लेमोर, इसको कुछ भी प्रोनाउंस कर सकते हैं, बस इंपॉर्टेंट है। एक मेडल इशू करते हैं और इस इस इवेंट को काफ़ी अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, काफ़ी खुशी मनाते हैं। कौन होते हैं ये खुशी मनाने वाले? जो विग पार्टी के हैं। दो पार्टी थी यहाँ पे, ट्रॉय एंड विग्स, ठीक है। ये विग्स पार्टी से था और ये काफ़ी कुछ सेलिब्रेशन करते हैं। ये John Dryden को अच्छा नहीं लगता, अर्ल ऑफ शेफ्सबरी को फ्री कर दिया जाता है और ये एक मेडल इशू करके काफ़ी खुशियाँ मना रहे हैं। तो इस मेडल के अपोज में इन्होंने ये सेटायर किया अर्ल ऑफ शेफ्सबरी पे, ठीक है। फिर क्या होता है, फिर दोबारा दोबारा से थॉमस शेडवेल आते हैं, ठीक है। ये बार बार आएंगे और फिर दोबारा दोबारा से John Dryden का अच्छे से तसल्ली करेंगे, ठीक है। तो क्या करते हैं थॉमस शेडवेल को, थॉमस शेडवेल दोबारा से आते हैं और क्या करते हैं, इसके रिप्लाई में, मेडल के रिप्लाई में एक वर्क लिखते हैं, The_Medal of John Boys, ठीक है। कौन लिखते हैं? थॉमस शेडवेल। और एक और है, ये तो इंपॉर्टेंट है ही है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मेडल के रिप्लाई में कौन लिखता है The_Medal of John Boys, वो होते हैं थॉमस शेडवेल। एक मतलब आपको ही पता होगा, मैं बता रही हूँ तो अदरवाइज किसी को पता नहीं होता इस बात का। जो सैमुअल पॉट्स हैं, The_Medal रिवर्स्ड, ये दो वर्क आते हैं किसके रिप्लाई में? The_Medal के रिप्लाई में, ठीक है। ये याद रखना है, The_Medal के रिप्लाई में ये दो वर्क आते हैं, ठीक है। बस इतना ही है। और ये मेडल, ये पोइम क्यों लिखी थी उन्होंने, ये अर्ल ऑफ शेफ्सबरी को ट्रेजन के चार्ज से फ्री कर दिया जाता है इस वजह से, और एक मेडल इशू किया जाता है, ठीक है। अब क्या करते हैं, John Dryden को रिप्लाई किया इन्होंने, तो अब John Dryden दोबारा से इनका अच्छे से स्वागत करते हैं Mac_Flecknoe में। और ये मस्ट रीड पोइम है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पोइम है Mac_Flecknoe। मतलब अच्छे से तसल्ली करते हैं यहाँ पे, दोबारा से वो उनकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देख पाता। तो क्या करते हैं ये, ये Mac_Flecknoe, Mac_Flecknoe का जो क्या सब टाइटल है, a satire upon the true blue Protestant poet T S. Important है इनका ये ट्रू ब्लू प्रोटेस्टेंट पोइट क्या है इसमें,
Literary.
तो क्या बोलते हैं हमारे John Dryden इसमें जो ट्रू ब्लू प्रोटेस्टेंट पोइट कौन है, जो हमारे टीएस का मतलब है थॉमस, एक मिनट, थॉमस शेडवेल। क्या मतलब है इनका? टीएस का मतलब थॉमस शेडवेल। उन पे क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना, उनको उनको ये रहे थॉमस शेडवेल, इनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। ट्रू ब्लू प्रोटेस्टेंट का मतलब है blue means Whig party, Whig party से थे ना ये, अभी बताया विग पार्टी, उस पार्टी से थे, उसका मतलब है true blue Protestant, a satire upon true blue Protestant poet. तो इसमें ओपनिंग लाइन क्या है, इसकी भी ओपनिंग लाइन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले स्टोरी समझो। इसमें क्या है, Mac Flecknoe is the son of Richard Flecknoe. Richard Flecknoe का बेटा है Mac_Flecknoe, और जो रिचार्ड फ्लेक्नो है, जो इनके पापा हैं, वो एक राजा हैं। और राजा कहाँ के दिखाए गए हैं, वो किंगडम ऑफ डलनेस, ठीक है, किंगडम, किंगडम ऑफ डलनेस कोई जगह है, उसके राजा रिचार्ड फ्लेक्नो है। और वो सोचते हैं, जैसे पोइम स्टार्ट होती है कि भाई मैं बूढ़ा हो गया हूँ काफ़ी और मुझे अब नए राजा की ज़रूरत है, मतलब कोई नया हायर चाहिए मुझे, नया क्या मतलब मुझे आ, आगे कोई राजा बन सके मेरी जगह। और वो बोलते हैं, रिचार्ड फ्लेक्नो बोल रहे हैं, all human things are subject to decay and when fate summons, summons monarch must obey. मतलब सभी चीज़ें कभी ना कभी ख़त्म हो जाएंगी, मतलब सबकी डेथ हो जानी है, चाहे वो राजा है चाहे कोई कुछ और है, वो भाग्य के अनुसार उनको चलना ही पड़ेगा, मतलब डेथ हो जाएगी। तो वो चाहते हैं Mac_Flecknoe जो मेरा बेटा है वो राजगद्दी संभाले, किंगडम ऑफ डलनेस इसकी, ठीक है, ऐसे बात कर रहे हैं। फिर क्या इनको क्या बोलते हैं, एक और सेंटेंस में इनको क्या बोलते हैं, a dunce last great prophet of tautology. क्या बोलते हैं, डंस मतलब मूर्ख, महामूर्ख, and the the last great prophet, जो लास्ट ग्रेट है, ट्यूटोलॉजी मतलब एक बात को दोबारा से रिपीट करना, एक ही बात को बार बार रिपीट करना वर्ड्स चेंज करके, ठीक है। किसके बारे में बोल रहे हैं, जो हमारे पोइट हैं, इसके थॉमस शेडवेल के बारे में बोल रहे हैं, मतलब Mac_Flecknoe के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है। और ये बता दिया मैंने kingdom of dullness, Richard Flecknoe. एक ये अब बात होगी इतनी सी, मतलब, और एक और इम्पोर्टेंट कोटेशन देते हैं यहाँ पे, wit has employed here to write a thing of low merit, ठीक है। ये मस्ट रीड है पोइम, इसको अच्छे से करना लाइन बाय लाइन, Mac_Flecknoe। अगर आपको इन जो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं इनकी समरी चाहिए तो कमेंट करना, मैं समरी डाल दूंगी इनकी, ठीक है। तो यही था इस पोइम में Mac_Flecknoe, सटायर, इस किस पे सटायर है, थॉमस शेडवेल पे है, और रिचार्ड फ्लेक्नो करेक्टर होते हैं, इसकी ओपनिंग लाइन इंपॉर्टेंट है और इसको पढ़ोगे तो बहुत मजा आएगा पोइम को, ठीक है। और जो कोटेशन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट छोटी मोटी पोइम्स रह गई हैं हमारी। नेक्स्ट है Religio Laici, Religio Laici, इसका सबटाइटल है, मतलब मीनिंग है, सब सबटाइटल नहीं मीनिंग, अ ले मैन्स फेथ, या फिर और क्या बोल सकते हैं, एक minute, religion of layman. Layman क्या होता है? कॉमन पीपल, जो फार्मर टाइप से होते हैं, ठीक है, जो विलेजर्स होते हैं। A layman's faith written in heroic couplet. दोबारा से टर्म आ गई हीरोइक कपलेट, मैंने इस पर वीडियो डाली है, वो देख लेना जाके, अच्छे से समझ आ जाएगा। क्या है ये हीरोइक कपलेट में लिखी गई है, इससे कुछ और नहीं पूछा जाएगा, इसका मतलब पूछा जाता है ए लेमैन्स फेथ या फिर रिलीजन ऑफ लेमैन। और ये it is written in defence of Church of England, Church of England के डिफेंस में लिखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट है The Hind and the Panther, must read poem, very very important. It is a conversion poem. अभी मैंने बताया ना, जो हमारे John Dryden है अपना जो धर्म चेंज कर लेते हैं जब जेम्स सेकंड आते हैं, वो रोमन कैथोलिक थे ना, कैथोलिक होते हैं ना जो जेम्स सेकंड होते हैं, तो जो हमारे John Dryden है उनके अकॉर्डिंग अपने धर्म को चेंज कर लेते हैं किंग के अकॉर्डिंग। तो ये कन्वर्जन पोइम है, तब इन्होंने लिखी थी। और ये किसके डिफेंस में लिखी गई है? ये रोमन कैथोलिक चर्च, इसके डिफेंस में लिखी है, ठीक है। Religio Laici किसके डिफेंस में लिखी है? चर्च ऑफ इंग्लैंड और Hind and Panther Roman Catholic Church. Very very important point है जो मैं अभी बोल रही हूँ, ठीक है। इसमें क्या है, ये थोड़ी एलिग्रिकल है, मतलब बीस्ट फेबल, बीस्ट फेबल मतलब जो बीस्ट, ये हिंद एक बर्ड होते हैं, ठीक है, बर्ड है हिंद और पैंथर। हिंद कौन है इसमें? हिंद है रोमन कैथोलिक चर्च, और जो एक वाइट है, वाइट हिंद, मिल्क वाइट है ना, मिल्क वाइट हिंद। और ये जो पैंथर है, फायर्स पैंथर, ये कौन है? इंग्लिश चर्च, इंग्लैंड चर्च, ठीक है। यहाँ पे इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं और जो रोमन कैथोलिक चर्च है उसको डिफेंड कर रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। It is written in three parts, ये क्या तीन पार्ट्स में है, इसको कर लेना अच्छे से। नेक्स्ट है Britannia Redivivus, Britannia Redivivus, it is written on the occasion of the birth of, वो जो किंग होते हैं ना जेम्स सेकंड, कैथोलिक किंग कौन है हमारे? जेम्स सेकंड का जो एक बेटा होता है उसके बर्थ पे लिखते हैं ये पोइम। क्या? It is celebrating the birth of a son and heir to a Catholic king. Catholic king means, means James second के बेटे के सेलिब्रेशन में ये पोइम लिखी जाती है, ठीक है। ये माइनर सी पोइम है, कर लेना इनको अच्छे से। The works of Virgil, works of, ये ट्रांसलेशन किया वर्जिल जो हमारे राइटर होते हैं उनके वर्क्स की ट्रांसलेशन किया, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस टाइटल याद रख लेना। इंपॉर्टेंट है इनका फेबल्स, वो अगले स्लाइड में करवाऊंगी जब प्रोज करेंगे हम रेस्टोरेशन एज की, ठीक है। वर्क्स ऑफ वर्जिल, ये ट्रांसलेशन है और ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, जो विलियम कॉन्ग्रीव हैं और जोसेफ एडिसन है। जोसेफ एडिसन तो प्रीफेस लिखते हैं इस वर्क के, मतलब प्रीफेस क्या होता है, जो स्टार्टिंग में जो लिखा जाता है, और जो विलियम कॉन्ग्रीव क्या करते हैं, इस ट्रांसलेशन को चेक करते हैं, याद रखना ये point. Then the rival ladies, फिर कौन सी आती है, the rival lady, it is a tragi comedy. क्या है ये, ट्रैगी कॉमेडी है। And then comes Indian queen, it is a tragedy. Indian queen क्या है, ये, अ, जो इसका heroic tragedy in rhyme couplet, ठीक है। इसमें दो रॉयल फैमिली होती हैं, परविशियन एंड मैक्सिकन, बस ये याद रखना। इंडियन क्वीन, इसमें दो रॉयल फैमिली होती हैं, परविशियंस एंड मैक्सी, मैक्सिकन्स। परविशियन की स्पेलिंग है P E R V I C I A N S और मैक्सिकन की है M E X I C A N S, Mexicans. दो रॉयल फैमिली है, ठीक है। It is a heroic tragedy, ठीक है। And next is Indian emperor, इसका टाइटल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, ये इंपॉर्टेंट है भाई, कंक्वेस्ट ऑफ ग्रेना, किन कंक्वेस्ट ऑफ ग्रेना, इसके प्रीफेस में वो हीरोइक प्ले को डिफेंड करते हैं, मतलब ही write, he defend heroic, heroic play, couplet नहीं, सॉरी मैं गलत बोल गई, हीरोइक प्ले को डिफेंड करते हैं इसके प्रीफेस में। जो प्रीफेस लिखते हैं ना वर्क के स्टार्टिंग में, वहां पे ही डिफेंड्स हीरोइक प्ले। औरंगजेब, ये एक ट्रेजेडी है। औरंगजेब में ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें क्या करते हैं, वो सीरियस ड्रामा में राइम को डिनाउंस करते हैं, मतलब सीरियस ड्रामा में राइम्स नहीं होनी चाहिए प्रोलोग के थ्रू, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये वाली याद रख लेना, कंक्वेस्ट ऑफ ग्रेना में वो हीरोइक प्ले को डिफेंड कर रहे हैं, बस ये इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा मत मतलब फैक्ट इतना याद भी नहीं रहेंगे, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट पोइम आ गई है हमारी, अलेक्जेंडर फीस्ट और the power of music, power of music. और ये एक अनदर पोइम है, a song for Saint Cecilia's days. इन दोनों पोइम में क्या कनेक्शन है, इन दोनों पोइम में क्या कनेक्शन है, it is written to celebrate Saint Saint Cecilia's day. जो ये पोइम है सेंट सिसिला डेज को सेलिब्रेट करने के लिए लिखी गई है। और ये भी दोनों पोइम, मतलब दोनों poem celebrating Saint Cecilia's day, और ये कब होता है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर, ठीक है। Both poems are celebrating Saint Cecilia's day which was celebrated on twenty second November. ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से याद रख लेना। और conquest of Granada, it is defending heroic play in its preface, very very important. तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करना चाहूँगी। अ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें। Thank you, thank you for today.